नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि तुलसी के पत्ते पर आप तंत्र मंत्र करके किस प्रकार से उससे बहुत ही ताकतवर वशीकरण कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। पर ध्यान रहे, मांस मदिरा का सेवन करके आपको विधि नहीं करनी है। और अगर आप विधि करने में असमर्थ हैं और वशीकरण आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। मित्रों, जो आज हम आपको विधि बताने जा रहे हैं वो बहुत ही ताकतवर वशीकरण विधि है। खिलाए पिलाए विधि के अंतर्गत ही आती है। खिलाए पिलाए की विधि जो होती है वशीकरण में सबसे ताकतवर वशीकरण होता है। जैसे आप देखते हो कि कोई भी चीज आप खाते पीते हो उसका असर आपको सबसे ज़्यादा जल्दी होता है, उसी प्रकार से तंत्र विद्या में भी अगर कोई तांत्रिक चीज़ अगर आप अभिमंत्रित करके तंत्र विद्या से उसे परिपूर्ण करके किसी को खिलाते हो तो उसका सबसे जल्दी तीव्र असर होता है। तो आज की विधि जैसे हमने अगर बता रखी है वैसे आपने कर ली तो गारंटी है हमारी वशीकरण होकर रहेगा। आपका प्रेमी जीवन भर के लिए आपका गुलाम बन के रहेगा। सामग्री जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, आपको एक तुलसी का पत्ता लेना है जो साफ सुथरा हो, कटा फटा ना हो, और एक मिट्टी के दिए में तेल की बाती आपको लेनी है। मिट्टी का दिया होना चाहिए और तेल की बाती ही आपको इसमें इस्तेमाल करनी है, ध्यान रखना। और ये तेल किसी भी प्रकार का हो सकता है, तेल की बाती आपको लेनी है, घी की नहीं लेनी है। एक आपको लाल कलर का मार्कर आपको इसमें इस्तेमाल करना है। ये तीन प्रकार की सामग्री आपको इसमें इस्तेमाल करनी है। विधि के अगर समय की बात करें तो किसी भी वार, किसी भी दिन, दिन के समय में सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच आपको यह विधि करनी है। स्नान आदि से निवृत्त होकर पूरी श्रद्धा, पूरे विश्वास के साथ पूर्व दिशा की ओर मुख करके एकांत स्थान में आपको बैठ जाना है। और सर्वप्रथम ये जो तेल की बाती से आपने दीपक लिया है मिट्टी का, इसे आपको प्रज्वलित कर लेना है। इसके पश्चात अब आप सर्वप्रथम ये जो एक तुलसी का पत्ता आपने लिया है, बस ये ध्यान रखना ये कटा फटा हुआ गला हुआ नहीं होना चाहिए, साफ सुथरा बड़ा थोड़ा तुलसी का पत्ता आपको लेना है। इसमें आपको अपना नाम लिखना है। सामने वाले से अपने को अभी कोई मतलब नहीं है, अपन सिर्फ तंत्र मंत्र से इसे तैयार कर रहे हैं सामने वाले को वशीकरण करने के लिए। तो आपको अपना नाम लिखना है। मान लीजिए कोई लड़का है, उसका नाम है रवि, तो आपको हल्के हाथों से, ये कटना नहीं चाहिए, हल्के हाथों से इस पे आपको अपना नाम लिखना है। उसके पश्चात और अब आप इसे सीधे हाथ में लेकर, सीधे हाथ में लेकर दिए के ऊपर से क्लॉकवाइज घुमाते हुए, यानी बाएं से दाएं की ओर घुमाते हुए, बाएं से दाएं जैसे घड़ी की सुइयां चलती है उस प्रकार से घुमाते हुए इसे अभिमंत्रित करना है, बहुत ही ताकतवर तरीके से अग्नि को साक्षी मानते हुए। ये अग्नि के ऊपर जो अपन घुमाते हैं ना, इसका बहुत ही ताकतवर असर इसके ऊपर होता है और ये अभिमंत्रित हो जाता है। तो आपको इसे सीधे हाथ में लेकर एक बार घुमाना है और एक बार मंत्र बोलना है। ध्यान रखिएगा, पहले घुमाना है फिर मंत्र बोलना है, फिर घुमाना है फिर मंत्र बोलना है। मंत्र ध्यान से सुनिए, वशम क्रीम हुम फट स्वाहा, नाम किसी का नहीं लेना। वशम क्रीम हुम फट स्वाहा, वशम क्रीम हुम फट स्वाहा, वशम क्रीम हुम फट स्वाहा। ये मंत्र आपको बोलते हुए इसे घुमाना है। पहले घुमाना है फिर बोलना है वशम क्रीम हुम फट स्वाहा, वशम क्रीम हुम फट स्वाहा, वशम क्रीम हुम फट स्वाहा। इस प्रकार से आपको मंत्र रट लेना है और इसे अभिमंत्रित कर लेना है 108 बार। 108 बार इसे घुमाना है और 108 बार आपको मंत्र बोलना है। उसके पश्चात इस दीपक को जलते हुए आपको अपने जहां पर मंदिर है, जहां पर आप पूजा पाठ करते हो, वहां पर रख देना है। दीपक का काम खत्म हो जाएगा। और ये अभिमंत्रित जो तुलसी के पौधे का पत्ता है उसे आपको पीस कर, क्योंकि अगर आप ऐसे ही अगर उसे चरणामृत का बोल के अगर खिलाओगे तो इसमें नाम दिख जाएगा आपको। पीस कर किसी भी खाने पीने की चीज में, मिठाई में मिलाकर आपको किसी भी तरीके से अपने प्रेमी को इसे खिला देना है। अगर आपने इतना कर लिया तो हम आपको गारंटी देते हैं आपका प्रेमी चाहे कितना भी नाराज हो, चाहे कितना भी आपसे दूर हो, चाहे डाइवोर्स तक मामला पहुंच गया हो, चाहे कोई थर्ड पर्सन आ गया हो, चाहे आपकी सालों से बात नहीं हो रही हो, अगर आपने किसी भी तरीके से उसके शरीर में यह अभिमंत्रित पत्ता पहुंचा दिया तो हम आपको गारंटी देते हैं वो पूरी तरीके से आपका गुलाम हो जाएगा। जैसे आप प्यार करते हो उससे कई गुना ज्यादा, कई सौ गुना ज्यादा आपको उसकी तरफ से प्यार मिलने लगेगा और वो व्यक्ति पूरी तरीके से आपके वश में हो जाएगा, उम्र भर के लिए गुलाम हो जाएगा। तो जैसे बताया है वैसे करें, हमेशा के लिए आपका प्रेमी आपका बन जाएगा। माता रानी आपको जरूर सफल करेंगे। मित्रों, विधि को लेकर आपके मन में कोई सवाल है या आपसे कोई गलती हो गई है या फिर आप ये विधि आश्रम से करवाना चाहते हैं तो हमें बेझिझक संपर्क करें, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें। आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी।